आज मैं आपके साथ बहुत ही यूज़फुल cooking tips शेयर करने वाली हूँ, जो कि आपके किचन में बहुत ही हेल्प करेंगी और आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद रहेंगी। सबसे पहली टिप है, रेस्टोरेंट्स के पालक पनीर में पालक का कलर बिल्कुल ग्रीन होता है। ऐसा ही पालक पनीर बनाने के लिए एक आसान सी टिप को फॉलो करें। पालक को अच्छी तरह साफ़ कर लें, इसको काटें नहीं, पत्तों को ऐसे ही रहने दें और फिर दो तीन बार पानी डालकर अच्छी तरह इसको धो लें। साथ ही मैंने एक बड़े बर्तन में पानी को उबलने के लिए रखा हुआ है। जब इसमें एक बॉयल आ जाएगा तब इन पालक के पत्तों को इसमें डाल देंगे। फिर सिर्फ दो मिनट के लिए पालक को उबाल लेंगे, थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाएगी, फिर इसको छान लेंगे और ठंडे पानी के नीचे अच्छी तरह धोएंगे ताकि इसका कुकिंग प्रोसेस रुक जाए। फिर इसको या तो फ्रिज में रख दें या फिर ग्राइंडर जार में डालकर एक आइस क्यूब डालकर इसको पीस लें। इसका कलर देखिए बिल्कुल ग्रीन बना रहेगा। जब आप इसकी सब्ज़ी बनाएंगे तब भी ये बिल्कुल ग्रीन ही रहेगी। अब इसमें से मैं आइस क्यूब निकाल रही हूँ और इससे पालक पनीर बना लूँगी। अगर मेथी की कड़वाहट बिल्कुल ख़त्म करके इसको मार्केट जैसा क्रिस्पी बनाने के लिए एक आसान सी टिप है। इसके लिए मेथी को बारीक काट लें और अच्छी तरह धोकर इसका पानी बिल्कुल सुखा लें। फिर सरसों के तेल को अच्छी तरह गर्म करके मेथी को चार से पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर शैलो फ्राई करें। इसका कलर बहुत ज़्यादा चेंज नहीं करना, थोड़ी सी क्रिस्पी कर लेनी है। फिर इसको एक प्लेट में निकाल लेना है। फिर इसमें आप जैसे आलू या मसाले जो भी डालते हैं वो डालकर इसकी सब्ज़ी बना लेनी है। इससे मेथी बिल्कुल भी कड़वी नहीं बनेगी और बिल्कुल मार्केट जैसी क्रिस्पी बनेगी। ये देखिए कितनी बढ़िया मेथी बनी है। हरी मिर्च को काफ़ी दिन तक बिल्कुल सही रखने के लिए सबसे पहले इसको अच्छी तरह पानी से धो लें, फिर इसको सुखा लें, बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं होना चाहिए। फिर इसके ऊपर की डंडियों को तोड़ दें। अगर डंडियाँ साथ रहेंगी तो मिर्चें बहुत जल्दी ख़राब हो जाती हैं। फिर इसको किसी एयर टाइट कंटेनर में डालकर फ्रिज में रख दें, बहुत दिनों तक ये मिर्चें ख़राब नहीं होंगी। और अगर फिर भी कुछ मिर्चें लाल होनी शुरू हो जाएं फिर इनको धूप में सुखा लें। फिर इनको ग्राइंड करके अपनी लाल मिर्चों में मिक्स कर लें जो आप किचन में यूज़ करते हैं। ऐसी ही और यूज़फुल किचन और cooking tips के लिए मुझे फॉलो करें और अगर आपको ये टिप अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर भी करें। कभी-कभी जब हम कटी हुई भिंडी बनाते हैं उसमें थोड़ा भी मॉइस्चर रह जाए तो इसमें काफ़ी चिपचिपाहट आ जाती है। इसके लिए सबसे पहले आप सरसों के तेल को बहुत अच्छे से गर्म करें, फिर उसमें इसको रोस्ट करें। अगर फिर भी ये चिपचिपी रहे तो इसमें आधा नींबू निचोड़ दें और मीडियम फ्लेम पर इसको रोस्ट कर लें। फिर इसमें मसाले और प्याज डालें। आप देखेंगे कुछ ही देर में ये बिल्कुल खिली-खिली हो जाएगी।
बहुत आसान सी tips के साथ आज मैं अदरक मिर्ची का अचार बनाऊंगी, जिससे कि अचार बहुत दिनों तक ख़राब नहीं होगा। सबसे पहले अदरक को छीलते हैं। मैं चाकू से नहीं छील रही, इसको चम्मच से छीलेंगे। चम्मच से छीलना अदरक को बहुत आसान है और ऐसे ऐसे कॉर्नर से भी ये इजीली छील जाता है जहाँ पर चाकू से नहीं हम छील सकते। छीलने के बाद इसको अच्छे से धो लेंगे और फिर इसको सुखाएंगे। अगर हम पीसीस में कट करने के बाद अदरक को धोएंगे तो अचार बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगा। अब मैंने पीसीस को एक बाउल में ट्रांसफ़र कर दिया है। हरी मिर्च काट कर डाल देंगे, फिर इसके ऊपर नींबू निचोड़ेंगे और नमक डालेंगे। नमक थोड़ा ज़्यादा डालेंगे, अगर नमक कम रह जाएगा तब भी अचार जल्दी ख़राब हो जाता है। अब इस अचार को ग्लास के जार में भर कर रख देंगे। अगर आपने मेरे पेज को अभी तक फॉलो नहीं कर रखा तो ऐसी ही और useful tips और ट्रिक्स के लिए मेरे पेज को फॉलो कीजिए।